नमस्कार साथियो जैसा कि आपको मालूम होगा कि बिनोध बिहारी महतो को इलांचल यूनिवर्सिटी में आए दिन रिजल्ट को लेकर के बहुत ही हो हंगामा होता है चाहे वो पीजी के चात्र हों, यूजी के चात्र हों और बीएड के चात्र हों खास करके अभी पिछले छे महिनों में यूजी और बीएड के चात्रों के साथ बहुत ही नाइनसाफी हुआ है चाहे वो युनिवर्सिटी के तरब से हो, चाहे चातरों के तरब से हो, किसके तरब से हो, जब तक कौपी का पुना मुल्यांकन नहीं होगा, तब तक पता कर पाना बताना संभव नहीं है, लेकिन अब यहाँ पे एक युनिवर्सिटी के तरब से एक बड़ा कदम उठाया ग अभी हाली में काफी दिन तक लोग आमरन आंशन पर बैठ गये थे यूजी का जब रिजल्ट खराप हुआ था तो बहुत सारे छात्र रास्ते पर बैठ गये थे तो इस तरह का जो धर्ना परदर्शन हो रहा है इसको रोकने के लिए बिनोध ब्याहरी महतों कोईलांचल यु किसी भी चाहिए उजी हो पीजी हो बीड किसी भी छात्रों का रिजल्ट खराप होता है तो यह कॉलेज के प्रचायर का दाई तो होता है कि वो जो बच्चों को समभा ले ना कि बच्चों को बताए कि कि किस बज़ा से रिजल्ट खराप हुआ है ना कि सिधा उसको में जब बच्चे जाते हैं तो वहां पे ताला बंदी कर देते हैं कहीं न कहीं पिछले बार पीजी और बीएड के बच्चे आमने शामने आ गये थे तो कहीं न कहीं बच्चों में टकराव की समभावना दिख रही है जिसको लेकर के स्टेंडर्ड जो वीवी का मंगलवार को वीवी में एकाडमिक स्टेंडर्ड की समिच्छा बैठक कर रहे थे उसी समय सुक्देव भोई जो भीसी है उन्होंने सारे प्रचारे को ये दायत्य दिया है कि आप मतलब उनका साफ काना है रिजल्ट अच्छा हो या खराब हो आप कि कॉलेज के बच्चे जदी युनिवर्सिटी में आते हैं तो कहीं न कहीं इसका जिम्यवार कॉलेज के प्रचारे है अब बताएए प्रचारे करेंगे क्या अब जब बच्चे जाएंगे कॉलेज प्रिंसिपल को बोलने के लिए कि सर हम तो सही लिखेते मेरा रिजल्ट खराप हो गया तो प्रचायरे का बोलेगा कि हम थोड़े कॉपी चेक किये हैं जाओ तुम लोग यूनिवर्सिटी अब यूनिवर्सिटी में ही प्रचायरे पे तो समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरह का ये कदम उठाया गया हलाकि मैं सभी बच्चों से ये आगरह करना चाह अधि आप बहुत अच्छे से पढ़के जाते हैं तो रिजल्ट खराप होने की संभावना कम होती है उसमें आपको लगता है कि नहीं हमा सही में हमारे साथ जाती हुआ है तो आप अपना कॉपी का पुना मुल्यांकन करवा सकते हैं जिससे कि आपका रिजल्ट में सुधार हो सकता है साथी साथ डिगरी सेमिस्टर वन के बच्चों के लिए डिगरी सेमिस्टर वन यूजी सेमिस्टर वन के बच्चों बहुत सारे बच्चों का एड्मिशन हो चुका है अभी जो फिप्थ लिस्ट है उसका एड्मिशन चली रहा है इस सबंद में इसके बाद जो ब पता देना चाहता हूं, चाहे जिस भी सोर्स से हो, आप अपना पढ़ना शुरू कर दें, यूनिवर्थीटी के भरो से ना बैठें, ठीक है? बाकी बात मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही काफी धन्यवाद.